नंबर एक। नंबर दो, बोगस वोटिंग तो फिर नहीं होने दी जा सकती ना, मतलब प्रिवेसी की बात कर रहे हैं। अब हम पेट्रोल पंप पर वो सौ रुपए का कोई लकी ड्रॉ होता है, उसके लिए हम सारे कागज दे देते हैं। हम हम मॉल में कोई लकी ड्रॉ के चक्कर में सारे कागज दिखा देते हैं अपने, या वोट वोट डालने जाएँगे लेकिन हम आधार नहीं दिखाएँगे, कागज नहीं दिखाएँगे। अबे भाई ये कैसे चलेगा? आपको कोई छिपाना है अपना आधार?
नहीं नहीं
फिर प्रेम भाई मैं आऊंगा।
नहीं नहीं मुझे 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 एक एक बात का स्पष्ट जवाब दीजिए। आप क्या कहना चाहते हैं कि सिर्फ आधार कार्ड ही एक रास्ता बचा है जिस पर से वो बोगस वोटिंग रोकी जाती है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक बहुत अच्छा अभियान चलाया जिसमें वोटर आईडी हमने प्रोड्यूस किया। अब आप लोगों को की पहचान करके उनका वोट डाला जाता है। अगर फर्जी वोट डाला जाता है तो एक्शन होता है, लोग पकड़ाते हैं और उन पर कार्रवाइयां होती है। लेकिन ये जो फंडामेंटल राइट है इसको आप कैसे मैंडेटरी कर सकते हैं? आप कैसे तय कर सकते हैं, जनता को बाध्य कैसे कर सकते हैं?
अच्छा ठीक है, ये ये आप लोगों की इनकॉम्पिटेंस है प्रेम शुक्ला जी, आप लोगों की इनकॉम्पिटेंस है ये, उसके चक्कर में जनता क्यों भुगते? ये Congress पार्टी के प्रवक्ता अभय भाई, अभय दुबे कह रहे हैं आप लोगों की इनकॉम्पिटेंस।
जी जी अमन जी, अमन जी आपको ध्यान होगा उन्नीस सौ तिरानवे में जब तत्कालीन मुख्य निर्वाचन आयुक्त टी एन शेषन जी ने मतदाता परिचय पत्र की संकल्पना को साकार करने का अभियान प्रारंभ किया, तब Congress और सेकुलर दलों के तमाम मुस्लिम नेता कहते थे कि हमारी मुस्लिम महिलाएं जो बुरके में रहती हैं, जो अपना चेहरा नहीं दिखाती हैं, वो फोटो खिंचवाने कैसे जाएंगी? और जब वो फोटो नहीं खिंचवाएंगी तो उनका मतदाता परिचय पत्र नहीं बनेगा।
हर बात पर हिंदू मुस्लिम आ जाते हैं प्रेम
अभय दुबे
जब उनका
शुक्ला जी, कोई एंगल उसमें तो
बीच में नहीं बोलने दीजिए
मतदाता परिचय पत्र
जोड़िए
अब उनको।
नहीं बनेगा,
कम से कम
अभय दुबे वो आपकी बारी में
देखिए
सांप्रदायिक दूर
नहीं बोले
मैं बीच में इनके
करने का।
बिल्कुल भी, बिल्कुल नहीं, वो आराम से सुने।
नहीं बोल रहा था, मैं बहुत शांति संयम से सुन रहा था।
आपने आठ मिनट बोला अभय दुबे, बोलने दीजिए उनको।
ये बहुत अभद्रता इनकी है Congress वालों की,
बोलिए बोलिए प्रेम शुक्ला,
ये अत्यंत अभद्रता, अभद्र आचरण होता है Congress वालों का कि ये दूसरों को भी बोलने नहीं देना चाहते ताकि दूसरों की लय टूट जाए।
नहीं नहीं बोलिए बोलिए बोलिए, वो हो गए, शांत हो गए वो अब।
ये इनका जो है षड्यंत्र होता है जी।
प्रेम शुक्ला
तो उस समय जो है कहा गया कि मुस्लिम महिलाएं जो हैं चूंकि पर्दे में रहती हैं इसलिए मुस्लिम महिलाओं का मतदाता परिचय पत्र नहीं बन पाएगा, इसलिए मुस्लिम महिलाओं का जो फंडामेंटल राइट है मतदान करने का वह छिन जाएगा। आप बताइए उन्नीस सौ पंचानवे के चुनाव से मतदाता परिचय पत्र आ गया, कालांतर में यह अनिवार्य हो गया। आज तक मुस्लिम महिलाओं का क्या उनका जो बुनियादी अधिकार मतदान का है क्या वो छिना है? तो नहीं छिना है। आप इसी तरह से जो है एलपीजी गैस कनेक्शन में जब आधार कार्ड लिंक करने की बात की गई तब विरोध हुआ, उसमें चार करोड़ फर्जी एलपीजी गैस कनेक्शन जो Congress के ही अधिकांश पदाधिकारियों को डीलर करके दिया गया था, और डीलर ही जो है अधिक गैस कनेक्शन बाजार में काला बाजारी करने के लिए जो है फर्जी ग्राहक दिखाकर, उपभोक्ता दिखाकर वो बाकायदा फर्जीवाड़ा किया करते थे। राशन कार्ड से जोड़ा गया, करोड़ों राशन कार्ड फर्जी पकड़े गए। अब जो है जब इन्होंने कहा कि भाई हम निर्वाचन आयोग 2012 से एच एस ब्रह्मा जब निर, मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे तब से ये मांग लगातार निर्वाचन आयोग पत्र लिखता रहा। निर्वाचन आयोग के इस पत्राचार के बाद ये प्रक्रिया जब प्रारंभ हुई, कुछ लोगों का पायलट प्रोजेक्ट भी इस विषय पर चला। आप मुझे बताइए ना, जैसा आपने इनसे प्रश्न किया जिसका इन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया कि पैन कार्ड से लिंक करने पर कोई डाटा लीक नहीं हो रहा है निजता, और इन्होंने आधार कार्ड बनने से भी एक जो है U A U A D I के बारे में भी बाकायदा आरोप लगाया गया कि जो है उसको आसानी से एक्सेस किया जा सकता है।
ठीक है,
तब आर एस शर्मा जो उसके अध्यक्ष हैं, उन्होंने बाकायदा लेख लिखकर
अरे ये
अमन जी अमन जी।
सप्रमाण बताया कि यह संभव
आ रहा हूं, आ रहा हूं बादल जी, आ रहा हूं,
अमन जी एक अम, अमन जी
नहीं है। तो और तीसरी चीज आप समझ लीजिए कि निजता का अधिकार निश्चित तौर पर फंडामेंटल राइट है, लेकिन निजता एब्सोल्यूट नहीं है।
अभी भाई आ रहा हूं एक मिनट।
असीम निजता का अधिकार हमारा संविधान नहीं देता है। जैसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, लेकिन अभिव्यक्ति की असीम स्वतंत्रता नहीं है। आप इसका दुरुपयोग करने के स्तर तक आप स्वतंत्रता के नाम पर फर्जीवाड़ा, चूंकि Congress फर्जी वोटों के बल पर चुनाव जीतने का इसका अभियान उन्नीस सौ बावन से 2014 तक रहा और 2014 के बाद थोड़ा सा नियंत्रित हुआ है, तो इनको पीड़ा होनी है।
अमन जी।
अच्छा नरेश।